नमस्कार दोस्तों, मैं प्याज के खेत में आज सुबह सुबह आया हूँ घूमने के लिए। मैं आज दो बीमारियाँ देख रहा हूँ अपने प्याज के खेत में। दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मेरा जो ये खेत है सबसे पहले इसके अंदर प्याज की बुआई हुई थी 20 अगस्त को, आज 6 सितंबर है, लगभग 16 दिन की प्याज की फसल हो चुकी है। तो इसमें मैं आज देख रहा हूँ दो समस्या दिखाई दे रही है इस वक्त। एक तो इसमें सुंडी का प्रकोप दिखाई दे रहा है, जो हरी सुंडी होती है उसका प्रकोप दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ अभी हमारे यहाँ पे पाँच छः दिन पहले लगातार बारिश रही थी, दो या तीन दिन तक। तो जिन एरिया के अंदर लगातार पानी भरा रहा था वहाँ पे एक समस्या मेरे को बहुत मेजर प्रॉब्लम दिखाई दे रही उसमें जलेबी रोग की। और मैं आप लोगों को बताऊं तो हमारे पास कमेंट भी सबसे ज़्यादा अगर प्याज फसल में कोई आ रहा है तो वो जलेबी रोग का आ रहा है। तो ये प्रॉब्लम जो जलेबी की समस्या है वो स्पेशल उन खेतों के अंदर दिखाई दी है जहाँ पे पानी भरा रहा है। वो खुद की गलती से पानी भरा रहा हो, चाहे अपन सिंचाई करते हैं बार बार लगातार, या फिर जो प्राकृतिक आपदाएँ होती है जैसे कि अभी लगातार बारिशें हुई है तो उनका जो इफ़ेक्ट अब दिखाई देने लगा है। तो दोस्तों मैं इस खेत के अंदर दो प्रॉब्लम देख रहा हूँ, आप लोगों को मैं बता देता हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊँगा मैं कौन कौन से टेक्निकल यूज़ करता हूँ सुंडी को ख़त्म करने के लिए। दूसरा, सुंडी के साथ साथ अपन देख रहे हैं जिन खेतों के अंदर खरपतवार होता है उनमें मच्छर हो जाते हैं, हरे मच्छर और काले मच्छर। तो जो प्याज की पत्तियां होती है, मैं जैसे आप लोगों को दिखाऊं, खैर हमारे खेत के अंदर तो ऐसी कुछ प्रॉब्लम है नहीं मच्छरों की, विशेषकर उन्हीं खेतों में ये समस्या मिलेगी जिनके अंदर खरपतवार को अपन सही समय नियंत्रित नहीं करते। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। इसमें सबसे पहले मैं खरपतवार नाशी का प्रयोग मैंने किया था आज से लगभग सात आठ दिन पहले। फर्स्ट टाइम इस खेत में मैंने प्याज बोई है, तो इसमें दोनों तरीके के खरपतवार थे, चौड़ी पत्ती भी थी, सकरी पत्ती भी थी। आज आप देख रहे हो इसमें खरपतवार बिल्कुल नहीं है, तो खरपतवार ख़त्म हो चुका है। मैं आप लोगों को वो सब टेक्निकल दिखाऊंगा, वो वो इंसेक्टिसाइड फंजीसाइड दिखाऊंगा जो इस वक्त प्याज की फसल को आवश्यक होता है। अगर आपके खेतों के अंदर प्रॉब्लम ना भी है इस वक्त तो भी आप एक बार ज़रूर इस वक्त जब आपकी फसल 20 दिन के लगभग हो जाए तो आप उन इंसेक्टिसाइड उन फंजीसाइड का प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि इन दिनों के अंदर जो मौसम होता है उनमें नमी बहुत ज़्यादा होती है, तो फंगस की प्रॉब्लम तो विशेषकर होती है। मैं कल शाम को जब इस खेत के अंदर आया हूँ तो मैंने देखा है एक ऐसी जगह है मेरे खेत की जहाँ पर कुछ छोटा सा एरिया जहाँ पर पानी लगातार भरा था, जिस पानी को अपन निकाल नहीं पाए थे, वहाँ पे वो समस्या दिखाई दी। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ वो समस्या कैसी होती है शुरुआत में, कहाँ से स्टार्टिंग होती है, और उसको अपन शुरू में अगर अच्छे से उसका नियंत्रण करें, केमिकल कुछ टेक्निकल यूज करके। देखिए कोई भी समस्या जब जन्म लेती है तो उसी के साथ उसका सॉल्यूशन भी जन्म ले लेता है, बस हमें उस सॉल्यूशन की जानकारी होनी चाहिए। किसी भी बीमारी का इलाज ज़रूर है। हाँ, प्रकृति के सामने किसी के नहीं चलती। अगर बारिशें अगर अब फिर दोबारा से आ जाए और लगातार चार पाँच दिन बारिशें हो, जैसे कि अभी बादल हो रहे हैं हमारे यहाँ, लगता है कि अभी दोबारा से बारिशें स्टार्ट होंगी यहाँ पे। अगर फिर दोबारा इनमें पानी भरा रह गया दो चार पाँच दिन तो फिर शायद कुछ नहीं कर सकते अपन इसको। देखो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, आप लोग सबसे पहले देखिए, यहाँ पे मैं स्प्रे करा रहा हूँ, हमारी स्प्रे चल रही है। मैं आप लोगों को वो सब दवाइयाँ भी बताऊँगा जो मैं इसमें स्प्रे करा रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देखिए, ये जो पौधा अपना आज से पाँच या छः दिन पहले बिल्कुल हरा भरा पौधा था दोस्तों, और अब देख रहे हैं पूरी ऊपर से जो पत्तियां हैं इनकी, वो एक बिलान पत्ती है वो बिल्कुल सूख चुकी है। शुरुआत हुई थी ऊपर से और पूरी कंप्लीट सूख चुकी है। अभी ये देखोगे आप दो दिन बाद ये पूरा पौधा है वो ख़त्म हो जाएगा। नीचे इसके रूट्स हैं वो भी गड़ चुकी होगी, इसकी जो ये गंठी है वो भी ख़त्म हो जाएगी और पूरा इसके अंदर पानी पड़ जाएगा। अपन देखेंगे तो हाथ से यूँ भींचेंगे तो पानी निकलेगा इसमें से। तो इस समस्या को अभी रोकना बहुत ज़रूरी है। इसको अपन कैसे रोकेंगे, अब चलते हैं, मैं आप लोगों को अब दिखाता हूं कि मैं अब इस वक्त एक तो सुंडी और ये समस्या, तो इन समस्याओं से आप कैसे निजात पाओगे। तो दोस्तों चलो अब देखते हैं अपन कौन कौन से टेक्निकल मैं यूज़ कर रहा हूँ आज। आइए दोस्तों, आज के वीडियो से मैं एक नई सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहा हूँ। आप लोगों को जानकर बहुत ही खुशी होगी कि मैं वीडियो के बीच में या वीडियो के अंत में एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैं हर वीडियो में रखूँगा और उसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो जो किसान सही आंसर कमेंट बॉक्स में देगा, मैं अगले जो वीडियो हमारा होगा उनमें आप लोगों का बाय नेम सीधे बताया जाएगा कि फला किसान ने ये चीज़ बताई। अच्छा, बताएगा वही किसान, आंसर वही किसान दे पाएगा जो वीडियो को अच्छे से देखेगा, अच्छे से कंप्लीट उसको वॉच करेगा। दोस्तों ये किस लिए किया जा रहा है, मैं आप लोगों से मैंने बार बार बोला है ये बात और कई वीडियो में बोल चुका हूँ कि दुनिया के अंदर अगर सबसे बड़ा कृषि वैज्ञानिक है तो वो स्वयं किसान है। जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ, इस खेत में हूँ मैं, अब की बार हमारे खेतों में कौन कौन सी बीमारियाँ आ रही है उनको आप देखिए, वॉच कीजिए अच्छे से, उन बीमारियों को किस तरह कंट्रोल किया जाए। फला टेक्निकल ने हमारे खेत के अंदर स्प्रे करने के बाद उसका रिजल्ट अच्छा रहा था, उसका रिजल्ट ना के बराबर रहा था, ना के बराबर रहा, उसको हटा दीजिए। आप लिख लीजिए, पेन कॉपी बना लीजिए कि उस साल मैंने वो काम किया था। देखिए, माँ के पेट से कोई भी कुछ सीख के नहीं आता, सब जो प्रैक्टिकल ज्ञान होता है ना उसी से सीखता है, और किताबी ज्ञान से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रैक्टिकल ज्ञान है, चाहे अनपढ़ हो कोई। अगर आपके पास प्रैक्टिकल ज्ञान है तो आप पढ़े लिखे उस किताबी ज्ञान वाले मनुष्य से कहीं आगे ज़्यादा फला सेक्टर में आप अच्छा काम कर सकते हो। तो दोस्तों मैं क्यू एन ए लूँगा आप लोगों के लिए, आप लोगों को बताना पड़ेगा, और मैं आशा करता हूं कि सभी किसान हमारी इन बातों पर ध्यान देंगे, अच्छे से वीडियो को देख के अपने खेतों में अप्लाई करेंगे, और जो मैं आप लोगों से कोई भी क्वेश्चन पूछता हूं तो उसका आंसर है बहुत ही खुशी खुशी आप लोग दोगे। आगे आगे हमारी योजनाएं हैं वो धीरे धीरे बढ़ती जाएगी किसानों के भले के लिए, उनके उत्थान के लिए। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को वो टेक्निकल दिखाता हूं जो मैं इसमें स्प्रे किया है आज। अब तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूं मैंने इस वक्त इसमें आज स्प्रे जो की है वो किन किन टेक्निकल की की है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से बताया था कि इसमें कहीं कहीं पर सुंडी का प्रकोप दिखाई दे रहा है। आप लोग समझ लीजिए, जब भी पूर्व दिशा से हवाएं चलने लग जाए तो प्याज की फसल में जो विशेषकर खरीफ सीजन की प्याज की फसल होती है उसमें सुंडी की समस्या है वो ऑटोमेटिक बन जाती है मौसम की वजह से, या फिर उमस बन जाए तो उमस की वजह से एक तो मच्छर ज़्यादा पैदा होंगे, साथ ही साथ सुंडी है वो भी बन जाएगी। तो सुंडी के लिए अपन ने क्या लिया है, परफोनोफोस साइपरमेथ्रिन का कॉम्बिनेशन प्रोफेक्स के नाम से बाज़ारों में आप लोगों को मिल जाएगी। अगर आप लोगों को कहीं पे प्रोफेक्स नहीं मिल रही है तो आप पोल्ट्रिन के नाम से आती है सिंजेंटा कंपनी की, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, आप लोगों को जो बताया जाए, आप लोग जो भी मैं यूज़ करता हूँ वो बेस्ट टेक्निकल यूज़ करता हूँ, बेस्ट कंपनी यूज़ करता हूँ। तो आप पोल्ट्रिन वही परफोनोफोस प्लस साइपरमेथ्रिन वही सेम। अच्छा, इनकी डोज क्या लेनी है दोस्तों, एक सोलह लीटर के पंप में आप लोग तीस एम एल से पैंतीस एम एल डोज ले सकते हो। साथ में अब जो दूसरी समस्या हमारे खेतों में कहीं कहीं पर दिखाई दी है या आगे जाके वो आ, बहुत बड़ी समस्या बनने वाली है, अगर लगातार बारिश फिर दोबारा पड़ती है तो उसका अपन शुरुआत में नियंत्रण कैसे करें, उसका प्रिवेंटिव क्या कैसे करें, उसके लिए मैंने जो यूज़ किया है वो इन्हीं के साथ परफोनोफोस साइपरमेथ्रिन के साथ थाइफेनेट मिथाइल। अगर इस समस्या को शुरुआत में हल्के में ले लेंगे, हल्का टेक्निकल इसमें फंजीसाइड यूज़ करेंगे तो शायद ये समस्या बहुत ज़्यादा गहरा जाएगी। तो शुरुआत में हमने थाइफेनेट मिथाइल जो रोको के नाम से आती है बाजार, जो डोज है, डोज में बताऊं तो एक सोलह लीटर का पंप में वही लगभग आप पच्चीस से तीस ग्राम तक इसको ले सकते हो। जिन खेतों के अंदर समस्या आ रही किस चीज़ की, जलेबी रोग की, ऊपर से पत्तियां घूम रही है या तना है वो घूम रहा है, तो जिन खेतों के अंदर ये समस्या बहुत ज़्यादा गहरा चुकी है, आप ऐसा कीजिए, थाइफेनेट मिथाइल 300 ग्राम से 400 ग्राम मात्रा आप मिट्टी में लीजिए या फिर राख, जो घर के चूल्हे की राख होती है उसमें लीजिए, अच्छे से मिलाइए पूरे खेत में। आप अपने जो एक बीघा पक्का होता है उसमें आप बुरका दीजिए, बुरकाने के बाद आप उसमें सिंचाई कीजिए ऊपर से। ये तभी करना दोस्तों जब आपकी समस्या ज़्यादा गहरी हो, ज़्यादा समस्या बढ़ चुकी हो, पक्का इलाज है इस जलेबी रोग का। थाइफेनेट मिथाइल को आप नीचे से बुरका दीजिए, ऊपर से स्प्रे कर दीजिए, या फिर आप नीचे से इसको बुरकाने के बाद वेलिडामाइसिन आता है एक एंटीबायोटिक, वेलिडामाइसिन वो फंजीसाइड का भी काम करता है, उसका स्प्रे ले लीजिए। वेलिडामाइसिन के साथ आप कार्बेंडिजम मैनकोजेब जैसे साफ पाउडर आता है या फिर और भी आता है, इनको यूज़ कर सकते हो वेलिडा के साथ। या फिर आप टेबुकोनाजोल, ट्राइफ्लोक्सिस्ट्रोबिन उसको आप स्प्रे कीजिए नीचे। मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूँ आपकी जो समस्या है वहीं की वहीं रुक जाएगी, ख़त्म हो जाएगी जो आपकी परेशानी। इन्हीं के अंदर आप कोई भी अच्छा सा स्प्रेडर मिलाइए। स्प्रेडर की जो मात्रा रखोगे दोस्तों वो वही 15 से 20 एम एल पर पंप के हिसाब से आप रख लीजिए, इनका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों अब बात करते हैं सवाल जवाब की। तो दोस्तों आज के वीडियो में आज का जो सवाल है हमारा वो ये है, जिस फफूंदनाशक के हमने स्प्रे किए, इसमें जिस फंजीसाइड के हमने स्प्रे किए उसमें कौन सा टेक्निकल है। आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना जवाब लिखिए, साथ में अपना नाम लिखिए, और जो किसान भाई सही जवाब देगा अगले वीडियो में उनका सीधा नाम लिया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों आप आगे जो भी वीडियो बनवाना चाह रहे हो, आप लोगों की जो भी समस्याएं आपके एरिया में आ रही है, आपकी फसलों में आ रही है, तो वो भी आप कमेंट कर दीजिए, उसी पर हम आगे जो है ना वीडियो लेके आएंगे। धन्यवाद।